हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ Shaheen Syed, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे tandoori chicken and gravy. बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है। इसको बनाने का तरीका बहुत ही सिंपल है, बिल्कुल घरेलू तरीके से हमने बनाया है, लेकिन खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। आप इसको तंदूरी रोटी नान के साथ सर्व करिएगा। चलिए बनाते हैं tandoori chicken and gravy. यहाँ पे मैंने 600 ग्राम चिकन लिया है, पानी निकाल लिया है अच्छी तरह से धोकर। इसमें ऐड कर देंगे एक टीस्पून नमक, एक टेबलस्पून भरकर मिर्ची पाउडर जो कि ज़्यादा तेज़ नहीं है। साथ में ऐड किया था आधा छोटा चम्मच कुटे हुई काली मिर्च का पाउडर। फिर मैंने ऐड किया है एक चम्मच भुने हुए ज़ीरे का पाउडर। थोड़ा सा chaat masala लेंगे एक टेबलस्पून, मैंने ये एवरेस्ट ब्रांड का इस्तेमाल किया है, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और लिया था एक टेबलस्पून अच्छे से भरकर अदरक और लहसुन का पेस्ट। नींबू ऐड किया था एक बड़ा, उसको अच्छे से आपने स्क्वीज़ करके ऐड कर लेना है। और फिर इसमें ऐड किया है दही, तकरीबन पाव कप। गाढ़ा दही इस्तेमाल करिएगा। और फिर इसको आपने अच्छे से ना मसालों के साथ मिक्स कर लेना है ताकि ये मैरिनेट हो जाए ठीक से। एक बार ये मैरिनेट हो जाता है ना तो तकरीबन एक घंटा अगर आप छोड़ देंगे ना तो ये बहुत फ्लेवरफुल हो जाएगा। एक घंटे के बाद मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है और इसके अंदर अब हम ये मैरिनेट किया हुआ चिकन ऐड कर लेंगे। अभी हमने इसमें ऑयल या Butter कुछ भी ऐड नहीं करना है, बस हम इसको ऐड कर लेते हैं और मीडियम फ्लेम करके इसको कवर करके कुछ देर के लिए हम छोड़ देंगे। दूसरी तरफ मसाला बनाने के लिए मैंने यहाँ पर पाव कप ऑयल ऐड कर लिया है। ऑयल को अच्छे से गर्म कर लें, फिर इसमें लौंग, दालचीनी, काली मिर्च, हरी इलायची, काली इलायची, बादियान और थोड़ा सा मैंने जावित्री लिया था। और फिर इसमें हम ऐड कर देंगे तीन मीडियम साइज़ का प्याज जिसको मैंने चॉप किया है। इसको ना आपने अच्छे से फ्राई कर लेना है जब तक इसका कलर थोड़ा ब्राउन नहीं हो जाता है। मैंने थोड़ी देर के लिए कवर कर लिया था। इसके बाद मैंने इसको खोल लिया है और फिर से चला लिया है क्योंकि इसके छींटे बहुत बुरे बाहर आ रहे थे। और फिर इसको आपने अच्छे से भून लेना है। ब्राउन हो जाता है ना इस तरह से लाइट गोल्डन, तो इसमें एक टेबलस्पून अदरक लहसुन ऐड कर ले और फिर अदरक लहसुन के साथ इसको अच्छे से भून ले कम से कम एक से डेढ़ मिनट ताकि इसकी सिकाई अच्छे से हो जाए। इसके बाद हम इसमें कुछ सूखे मसाले जैसे कि एक टीस्पून अच्छे से भरकर लाल मिर्च, ये मीडियम स्पाइसी है, आपकी ज़्यादा है तो आप कम ऐड कर ले। साथ में मैंने ऐड किया था आधा चम्मच garam masala, आधा चम्मच भुने हुए ज़ीरे का पाउडर। आप चाहे तो गरम मसाले की क्वांटिटी ज़्यादा कर सकते हैं, घर का बना हुआ होता है तो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, आप चाहे तो कम ऐड कर लें। अच्छे से भून ले इसको। एक मिनट के बाद फिर मैंने यहाँ पे ऐड किया है तीन मीडियम साइज़ का पका हुआ टमाटर, बारीक बारीक स्लाइसेस ऐड करके फिर आपने ऐड करना है और फिर इसको भून लेना है। कवर कर लेंगे लो फ्लेम पे। यहाँ देखिए मैंने चिकन को ऐसे ही ऐड करके छोड़ दिया था लो मीडियम फ्लेम पे और पूरे इसके पानी रिलीज़ हो गया है, दही ने पूरा पानी रिलीज़ कर लिया है। तो इसको एक बार हम अच्छे से चला लेंगे। चला के हमने इसको मीडियम हाई कर लेना है फ्लेम और इसको हम ऐसे ही छोड़ देते हैं कुछ देर के लिए।
यहाँ पे आप देख सकते हैं टमाटर को एक बार मैंने खोल कर अच्छे से प्रेस करके मैश कर लिया है। हम इसमें ग्राइंड नहीं करेंगे प्याज टमाटर को, तो इसलिए अच्छे से मैश कर ले। इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर ले तो इससे टमाटर बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे। मसाले के हिसाब से हमने ऐड किया है, तो आपने ध्यान से ऐड करना है क्योंकि हमने चिकन में पहले ही नमक ऐड कर लिया था। और इसको अच्छे से भून लेंगे। कवर करके लो फ्लेम पे छोड़ देते हैं। चिकन का पानी भी यहाँ पर थोड़ा सा ड्राई होने को आया था, एक बार मैंने इसको चला लिया है। इसको हमने अच्छी तरह से भून लेना है, पूरा मसाला ड्राई होके चिकन को लिपट जाना चाहिए। लेकिन अभी जब ये ड्राई हो जाए तो हम इसमें ऐड कर देंगे तकरीबन 20 ग्राम के आसपास मैंने Butter लिया होगा, आप चाहें तो इसमें ऑयल भी ऐड कर सकते हैं। और फिर ना इसको आपने मीडियम फ्लेम पे कवर करके छोड़ देना है। कुछ देर बाद Butter यहाँ पे मेल्ट हो गया है, तो इसको मैंने एक बार अच्छे से मिक्स कर लिया है। और इसको अच्छे से आप चला के कुक कर ले, मीडियम हाई फ्लेम पे भून ले। बस ध्यान रहे मसाला जले नहीं, मसाले का कलर डार्क हो चला है और चिकन को अच्छे से लिपट गया है, चिकन पूरा ड्राई हो गया है, आप देख सकते हैं। इस स्टेज पे आप चाहें तो इसको स्क्यूअर्स पर लगा के गैस फ्लेम पे बस थोड़ा सा एक से डेढ़ मिनट के लिए भून सकते हैं, या फिर इसको कोयले की धुनी दे सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे कोयले को पहले ही गर्म कर लिया था और इसमें हम गर्म कोयला ऐड कर देंगे। थोड़ा सा हमने इसके ऊपर ऑयल, घी या Butter ऐड कर लेना है और फिर इसमें अपने इसको कवर कर लेना है। गैस का फ्लेम ऑफ कर लें और 10 मिनट के लिए रेस्ट कर लेंगे। यहाँ पे देखिए बहुत अच्छे से ऑयल रिलीज़ हो गया है, टमाटर बहुत सॉफ्ट हो गया है, इसके अंदर बिल्कुल gravy सी फॉर्म हो गई है। इसको आपने प्रेस कर लेना है इस तरह से। अभी हम यहाँ पे ऐड कर लेंगे दही। कप तकरीबन आधा कप मैंने ऐड किया था। अच्छी तरह से फेंट कर ऐड करिएगा और फ्लेम बिल्कुल लो रखिए वरना दही फट सकता है। और फिर इसको तेज़ी से बीट कर लें ताकि ये बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। इसको लो फ्लेम करके कुछ देर के लिए छोड़ देते हैं। कोयले की धुनी इसमें अच्छे से रच बस गई है, तो फिर हम कोयला यहाँ से निकाल लेंगे और ये हमारा tandoori chicken तैयार है। ये देखिए इस पर अच्छे से स्पॉट्स भी आ गया है और ये बहुत अच्छा बन के तैयार हुआ था। ये ऐसे ही खाने में ना बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। यहाँ पे gravy में से ऑयल भी सरफेस आउट हो गया है। अब हमने फ्लेम थोड़ा सा हाई कर लेना है और इसको तब तक भून लेंगे चलाते हुए जब तक ये मसाला पूरा ड्राई नहीं हो जाता है, क्योंकि अभी इसमें थोड़ा सा भुनाई करना बाकी है। अगर आप इसको ऐसे ही पानी ऐड कर लेंगे ना तो फिर इसका टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो अच्छे से भून लें सारे मसालों के साथ और कुछ देर बाद ये देखिए इसका लुक कुछ ऐसा हो गया है, सूख गया है, ये कलर डार्क हो गया है। फिर हमने इसमें ऐड कर देना है तकरीबन एक गिलास के आसपास पानी। ये gravy थोड़ी सेमी ड्राई होती है, बहुत ज़्यादा gravy नहीं होती है इसमें। आप चाहें तो थोड़ा ऐड कर सकते हैं पानी और। तेज़ी से उबाल आ जाए ना तो इसको हमने एक बार अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसमें हमने सब मसाले, नमक सब कुछ ऐड कर लिया था, gravy तैयार हो गई है। अब हम इसमें चिकन ऐड कर लेंगे। चिकन में जो भी ऑयल या Butter हमने ऐड किया था वो जो नीचे रह गया वो भी सब कुछ आपने इसमें ऐड कर लेना है। चिकन को बहुत ज़्यादा हमने मिक्स नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। बस थोड़ा सा हम इस तरह से इसको स्प्रेड कर लेंगे तले पे। और फिर यहाँ पे हमने फिर से कोयले की धुनी देनी है। तो इसमें ऑलरेडी ऑयल मौजूद था तो मैंने ऑयल ऐड नहीं किया है, बस कोयला गर्म उसमें ऐड करके कवर कर लिया है मीडियम फ्लेम पर। दो से तीन मिनट बाद इसके अंदर मैंने अक्खी हरी मिर्चें ऐड करी है, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो पाँच मिनट के लिए मैंने इसको मीडियम फ्लेम पे कुक किया है और गैस का फ्लेम ऑफ करके दस मिनट का रेस्टिंग टाइम दिया था। आप देख सकते हैं ऑयल पूरी तरह से सरफेस आउट हो गया है और ये कोयला अब हम बाहर निकाल लेंगे। तो यहाँ पर चिकन बन के तैयार है, tandoori chicken इन gravy. मैं क्या कहूँ, इतनी लाजवाब थी ना ये खाने में, मेरे घर पे सबको बहुत ज़्यादा पसंद आया था। इसका कॉम्बिनेशन स्पेशली तंदूरी रोटी के साथ बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त जाता है। आपने इसको ज़रूर एक बार ट्राई करना है और फिर मुझे फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आपको ये रेसिपीज़ कैसी लगी। तो हम इसको सर्व कर लेते हैं। इसकी gravy आप देख सकते हैं, यहाँ पर मीडियम रखी थी मैंने कंसिस्टेंसी, आप चाहें तो थोड़ा सा पानी ऐड करके थोड़ा सा आप इसको पतला कर सकते हैं। और अगर आपको gravy ज़्यादा चाहिए तो एनी टाइम आपने प्याज टमाटर की क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ा लेनी है। ये मिर्चों के साथ में इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आया था, ज़रूर ट्राई करिएगा। I am sure आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आपके फीडबैक्स और कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहता है, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो बस आज के लिए इतना काफ़ी है, फिर मिलूँगी एक और नई और ताज़ा रेसिपी के साथ। तब तक इजाज़त चाहती हूँ। Thank you so much for watching the video. Take good care. अल्लाह हाफिज़। Bye bye.